क्लास अब हम करते हैं जी Class-11 Statistics का Dispersion चैप्टर का Quartile Deviation के क्वेश्चंस हमने स्टार्ट किए थे, इसके अकॉर्डिंग इंडिविजुअल सीरीज के कंप्लीट कर लिए। अब स्टार्ट करनी है बेटा हमने Discrete Series, जो सेकंड नंबर सीरीज होती है हमारी Discrete Series, यानी कि जब डाटा थोड़ा सा ज़्यादा क्वांटिटी में होता है मोर, ठीक है। इंडिविजुअल में तो काफ़ी लेस क्वांटिटी में ऑब्जर्वेशंस होती है तो हम इंडिविजुअल सीरीज़ के द्वारा काम चला लेते हैं, पर थोड़ा सा अगर ज़्यादा डाटा होता है जिसमें ग्रुपिज्म बन सके, बेसिकली ग्रुप बन सकते हैं, तो यहाँ पर हम क्या करते हैं Discrete Series के थ्रू अपना आंसर फाइंड आउट करते हैं। कैसे ग्रुप्स बन सकते हैं, जैसे देखिए हमने ग्रुप्स बना दिए कि मेरे पास टोटल मेंबर्स हैं, सपोज ऑफ that कोई N, N P O type company है, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, उसमें मेरे मेंबर्स हैं, जैसे क्लब हो गया, एंटरटेनमेंट क्लब वगैरह हो गया, ठीक है जी, आपके प्लस टू में आएगा एन पी ओ। तो सपोज ऑफ that मान लीजिए ये टोटलिंग है, मेरे पास इतने टोटल नंबर्स हैं, जब इसको हम टोटलिंग करेंगे तो जो जितने भी टोटल नंबर ऑफ मेंबर्स हैं ये, उनमें से 61 मेंबर्स ऐसे हैं। सपोज ऑफ that मैंने एनालिसिस करना है age wise, age wise analysis करके फिर कोई फंक्शन ऑर्गेनाइज कराना है अकॉर्डिंग टू their as, ठीक है जी। जैसे मान लीजिए 60-70 एज ग्रुप के जितने भी मेंबर्स हैं मेरे क्लब के, क्या मैं उनको बच्चों वाली नहीं करवा सकूँगा ना, मतलब उनकी एज ग्रुप के अकॉर्डिंग, उनके टेस्ट के अकॉर्डिंग कुछ ना कुछ एक्टिविटीज़ हम अपने एंटरटेनमेंट क्लब में करवाना चाहते हैं। देखिए कैसे, यानी कि यहाँ पर 3 मेंबर्स ऐसे हैं जिनकी एज 20 है, 132 मेंबर्स ऐसे हैं जिनकी जो एज ग्रुप के हैं 40-40 एज के हैं, 140 ऐसे मेंबर्स हैं जिनकी एज 60 है, 153 मेंबर्स ऐसे हैं जिनकी एज 50 है। कुछ ये वाली, कुछ इस टाइप का इन्फॉर्मेशन है, यानी कि बच्चे आप खुद देखिए कि मेंबर्स देखिए कितने ज़्यादा हैं यहाँ पर। जो इंडिविजुअल सीरीज होती है, अगर इस टाइप का डाटा गिवन होता है, बस हमारे पास इतने ही मेंबर्स होते हैं टोटल, यानी कि 1 2 3 4 5 6 7, बस 7 मेंबर्स होते हैं। पर यहाँ पर देखिए टोटलिंग करके कितने सारे मेंबर्स हैं। अगर इनसे भी ज़्यादा मेंबर्स होते हैं फिर हम चलते हैं कॉन्टिन्यूस की तरफ। चलिए बस अब, अब, अब हम बच्चे करना स्टार्ट करते हैं। टेंथ नंबर क्वेश्चन बनता है ये मेरा, ठीक है जी। मैंने ऑलरेडी आपकी जो लिस्ट है Measures of Dispersion के Practical Questions की, उसके बाद पहले 22 Practical Questions complete upload कर दिए प्लेलिस्ट में, उसके बाद Learning By Doing के बिल्कुल ही स्टार्टिंग से लेके स्टेप, अ, कॉन्टिन्यूस प्रोसेस में हम अपलोड करते जा रहे हैं। ये मेरे अकॉर्डिंग टेंथ नंबर क्वेश्चन बनता है बच्चे, अ, Quartile Deviation का अकॉर्डिंग टू Discrete Series, और इसको Frequency Array भी बोला जाता है, और इसको ग्रुप्ड, ग्रुप्ड क्लास इंटरवल भी बोला जाता है, ठीक है जी, ग्रुप्ड डाटा भी बोला जाता है जो Discrete Series होती है। देखिए करते हैं बच्चे 20 30, ठीक है। इसकी एक थोड़ी सी आपको ना डेफिनेशन पता होनी चाहिए कि क्वार्टाइल, Quartile Deviation में Discrete Series के अकॉर्डिंग क्या स्टेप फॉलो करना होता है, मैं आपको बच्चे एक बार दिखा देती हूँ। यहाँ से, यहाँ से देखिए, ये बेसिकली मैं इसलिए दिखाती हूँ बच्चे, एक तो आपकी डेफिनेशन रेडी हो जाती है, वेरी शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस भी रेडी हो जाते हैं, और सेकंड बात आपको अपनी बुक में भी पता लग जाता है कि कहाँ स्टार्ट हुआ है सब कुछ, ठीक है। Discrete Series, Frequency Arrays क्या कह रहा है, बस इसका जस्ट एक सिंगल सा स्टेप है। सबसे पहले कहते हैं जो भी फ्रिक्वेंसी गिवन होती है, फर्स्ट स्टेप है we will convert it into the frequency को कम्युलेटिव फ्रिक्वेंसी में कन्वर्ट करेंगे। कम्युलेटिव फ्रिक्वेंसीज यानी कि सारी फ्रिक्वेंसीज को ऐड ऑन करते जाते हैं हम, ठीक है। इसका मैं स्टेप्स बताती हूँ कि कैसे करेंगे प्रैक्टिकली, बस आप जस्ट ये देखिए। उसके बाद यहाँ पर हाँ जी स्टूडेंट, स्टूडेंट्स ये भी देख, देखते रहिए बच्चे, ये इसी की एक एग्जाम्पल है, बस आप इसको जस्ट देखते रहना, मैं समझा सारा अपने प्रैक्टिकल क्वेश्चन में दूंगी। एफ आपने लिखना और बनाना इसी खूबसूरती से है जो टेबल बनाया गया, और लिखना भी बिल्कुल बच्चे ऐसा ही है। क्यू वन और क्यू थ्री कैसे फाइंड आउट करेंगे उसके कॉरस्पॉन्डिंग, ठीक है जी, सी एफ में देखकर। ये बस आप यहाँ से जस्ट आप अपने लिए देख लीजिए कि अगर आपने खुद करना चाहते हो ये प्रैक्टिकल क्वेश्चन प्रैक्टिस करके आप यहाँ से टैली कर सको, बस यहाँ से। हाँ जी बच्चे, बस वो वहीं तक था। ये नेक्स्ट पेज है, बिल्कुल ही उसका नेक्स्ट पेज ये, ये वाला क्वेश्चन करते हैं जिसका क्यू डी टेन है, coefficient of Q D zero point two है, ठीक है जी। देखते हैं कैसे करेंगे। यहाँ पर हमने हेडिंग दे दिया Quartile Deviation के ग्रुप डाटा के, यानी कि फिर, अ, Discrete Series के क्वेश्चन स्टार्ट हो चुके हैं यहाँ से टेंथ नंबर ऑनवर्ड से। देखिए स्टेटमेंट है आपके पास, फाइंड आउट Quartile Deviation, ठीक है, और Q D and coefficient of Q D find out करना है। आपको पता है Q D, Q D find out करना हो या coefficient of Q D find out करना हो, हमें क्यू थ्री और क्यू वन तो चाहिए ही चाहिए होता है। और दूसरी बात एनालिसिस करो कौन सी सीरीज़ है, ठीक है। अगर मिक्सअप क्वेश्चन आ जाती है, यहाँ तो हमें नज़र आ रहा है कि हाँ भी हम Discrete Series की हुई है, आप जल्दी से पहचान लेते हो, पर क्वेश्चन पेपर में तो सारे कंबाइंड क्वेश्चंस आएंगे ना, तो हमें कैसे पहचान होती है कि क्या करना है। तो यहाँ से आप जजमेंट करोगे कि डबल सीरीज़ गिवन होती है जो डिस्क्रीट होती है, डबल सीरीज़ गिवन होती है, ठीक है जी, यानी कि टू वेरिएबल्स का डाटा गिवन होता है, यानी कि टू वेरिएबल्स मतलब एज और मेंबर्स। देखिए एज क्या है, वेरिएबल्स क्या होता है, जो जिसकी अमाउंट, जिसकी फिगर, जिसका डाटा वेरी करता जाता है। एज कोई फिक्स थोड़ी ना होती है, कोई किसी की ट्वेंटी थर्टी, ठीक है, कम, अ, मतलब कि इंक्रीजिंग ऑर्डर में चलती रहती है। जितने भी अल्फ़ाबेट होते हैं उनको बच्चे वेरिएबल्स बोला जाता है, अल्फ़ाबेट्स को। देखिए हम हमेशा अल्फ़ाबेट्स में ही स्टोर कर रहे हैं। बेसिकली वेरिएबल्स क्या होता है, जब किसी न्यूमेरिकल फिगर को अल्फ़ाबेट में स्टोर किया जाता है, इसको लेबल्स भी बोल सकते हैं। एज क्या है, एक लेबल है, और जी वेरिएबल है, और क्या कह सकते हैं, नेम है किसी चीज़ का, है ना, उसमें डाटा स्टोर कर रहे हैं। पहले एज हमने कह दिया ट्वेंटी, फिर एज कह दिया थर्टी, डाटा स्टोर कर रहे हैं। मेंबर्स क्या है, ये भी वेरिएबल नेम है। टू वेरिएबल्स का डाटा जब गिवन हो पर क्लास इंटरवल नहीं होनी चाहिए, ये याद रखना। टू वेरिएबल्स का जब डाटा गिवन होता है तो that is known as Discrete Series।
अगर देखो कॉन्टिन्यूस सीरीज में भी टू वेरिएबल्स का डाटा ही गिवन होगा, पर उसमें क्या होता है क्लासेस बन जाती है, जैसे twenty two thirty, thirty two forty, कुछ इस टाइप की क्लास इंटरवल्स, तो हम समझ लेंगे कि वो कॉन्टिन्यूस सीरीज का डाटा गिवन है। चलिए देखिए कैसे करेंगे बच्चे। यहाँ पर आप ही ऐसी बड़ी खूबसूरती से अच्छा सा टेबल बनाओगे ऐसे, और जल्दी से बनाओगे, टाइम वेस्ट नहीं करोगे टेबल को बनाने के लिए। खूबसूरती का मतलब बच्चे ये नहीं होता कि उसके ऊपर बहुत टाइम लगाओगे, आपने बस न्यूमेरिकल क्वांटिफाइड डाटा के ऊपर देखना, ध्यान की मिस्टेक तो नहीं होगी। एज एक्स, ठीक है जी, पूरा डाटा एज इट इज उतार लिया ध्यान से। नंबर्स, सॉरी नंबर्स नहीं मेंबर्स, गलत लिख दिया ना, मेंबर्स एफ। बच्चे अब क्या सी एफ कम्युलेटिव फ्रिक्वेंसी, ठीक है, इंक्लूडिंग करके चलना है एफ को। सबसे पहले एज इट इज तीन लिख देना, उसके बाद थ्री प्लस सिक्सटी फाइव। देखो आप इसको उल्ट पुल्ट नहीं लिखोगे, याद रखना। पहले मैं जो लास्ट वाली सी एफ कैलकुलेट कर चुका चुका हूँ, लास्ट वाली सी एफ कैलकुलेट कर चुका हूँ, पहले उसके लिखेंगे, उसके बाद वेरिएबल नेक्स्ट ऐड करेंगे, नेक्स्ट वेरिएबल की अमाउंट यानी कि सिक्सटी वन ऐड करेंगे, सिक्सटी फोर, फिर से सिक्सटी फोर मैं नीचे उतार लूँगा, sixty four plus one thirty two is equal to कितना आ गया जी, one ninety six, one ninety six plus one fifty three, three forty nine, three forty nine plus one forty is equal to four eighty nine, four eighty nine plus fifty one five four zero, five four zero plus three is equal to five four three. अब बच्चे एक बात देखो ध्यान से, मेरे पास टोटल कितने मेंबर्स हैं, फोर नहीं सॉरी फाइव फोर थ्री, ये वाली अमाउंट इस अमाउंट के साथ, यानी कि ये वाली फिगर इस फिगर के साथ आपकी टैली होनी चाहिए बिल्कुल। पहले आपने ना जल्दी से क्या करना है बच्चे, जैसे हम अपनी उसके लिए ना क्लैरिफिकेशन के लिए कि, कि मैं सही ओके सही डायरेक्शन में मूव कर रहा हूँ, इसकी टोटलिंग कर लेनी है। सिग्मा एफ क्या लिखते हैं जब भी किसी सीरीज की ऐसे टोटलिंग करते हैं, एफ तो है ही है, सिग्मा लगा के इट मीन्स मैंने समीशन कर दिया, सिग्मा एफ फाइव फोर्टी थ्री, ये वाली फाइव फोर्टी थ्री इसके साथ मिलना चाहिए। अगर दोनों आपस में बिल्कुल एकदम टैली होते हैं, इट मीन्स मैंने जो सी एफ कैलकुलेट करी है बिल्कुल ही ओके है मेरी। उसके बाद बच्चे बस सी एफ आ गई। अब हमने क्यू वन और क्यू थ्री फाइंड आउट करना है। हाँ जी स्टूडेंट्स, अब हम देखिए क्यू वन फाइंड आउट करेंगे। आपने फर्स्ट नंबर फर्स्ट पार्ट बना देना उस क्यू वन को। साइज ऑफ, आपको पता है कि हम Quartile Deviation स्टार्टिंग में क्यू वन कैसे फाइंड आउट करते हैं, N plus one upon fourth four item, यानी कि four forty three total number of members कितने हैं मेरे पास, four forty three plus one, यानी कि फोर सॉरी फोर नहीं five forty three plus one, यानी कि five forty four upon four. जब इसको हम ये सॉर्ट आउट करेंगे वन थर्टी सिक्स्थ आइटम, ठीक है, कंप्लीटली चला गया है ये छः चुका, हाँ जी बिल्कुल ही, ठीक है। वन थर्टी सिक्स्थ आइटम आपके लिए काफ़ी इजी हो गया क्योंकि डेसिमल में फ्रैक्शन में नहीं आया यहाँ पर। One thirty sixth item means, अब ये ध्यान से देखना स्टेप ये वाला, ठीक है जी, जो ये है, ये वन थर्टी सिक्स्थ आइटम हमने कहाँ ढूंढना है, सी एफ में ढूंढना है। One thirty six item lies in nine, one ninety six cumulative frequency. देखिए पहले वन थर्टी सिक्स, मैं आपको फिर से बैक लेके जाती हूँ बच्चे, कैसे one thirty six, one thirty six, ठीक है जी, यहाँ से देखिए वन थर्टी सिक्स। आपने अभी ना एज देखनी ना मेंबर्स देखने, एफ नहीं देखना, आपने सी एफ की तरफ देखिए, मेरा वन थर्टी सिक्स है बच्चे, क्या one thirty six item number इसमें एग्जिस्ट कर सकती है, नहीं कर सकती, ठीक है, क्योंकि ये तो सिक्सटी फोर है, हमारी तो वन थर्टी सिक्स है, यानी कि वन थर्टी सिक्स आइटम कहाँ एग्जिस्ट करेगी, अ, हमारी थर्ड लाइन में। इसके कॉरस्पॉन्डिंग वन थर्टी सिक्स एग्जिस्ट करिए, इसके कॉरस्पॉन्डिंग जो एक्स की वैल्यू होगी, इसके अकॉर्डिंग जो एक्स की वैल्यू होगी वही मेरा क्यू वन आ जाएगा, याद रखना कि, ठीक है जी। वन थर्टी सिक्स, अगर सिक्सटी थ्री होता या सिक्सटी फोर होता बच्चे तो हम बात करते कि वो यहाँ एग्जिस्ट करे तो हमारा क्यू वन थर्टी आता, ठीक है। अब हमारा क्यू वन कितना आएगा जी, फोर्टी, यानी कि आपने ऐसे ही पहले टेबल बना लेना है, उसके बाद बच्चे पेंसिल से ही रेक्टेंगल बॉक्स बनाना है पेंसिल के साथ ही, और उसी के पास यहाँ पर Q one is equal to forty, आप देखो फोर्टी तो लिख ही रखा होगा आपने ऑलरेडी। उसी टाइम फिर आपने क्या करना है, क्यू वन की मेंशन कर देना कि हाँ भी हमने क्यू वन यहाँ से ऐसे फाइंड आउट करा। क्यू वन का काम हुआ जी। अब चलते हैं क्यू थ्री की तरफ, ठीक है। क्यू थ्री का पहले मैं, अ, फिर आपको डाटा दिखाती हूँ। अ, देखिए एक बारी थोड़ा सा ये भी देख लीजिए, one thirty six item lies in one ninety six cumulative frequency. बच्चे पूरी स्टेटमेंट आप एज इट इज़ ही लिखोगे, ठीक है, क्योंकि वो आइटम की बात थी, ये कम्युलेटिव फ्रिक्वेंसी की बात है। Of the series age corresponding to one ninety six is forty, hence Q one is forty. Second number part का नेम देना है to. क्यू थ्री फाइंड आउट करते हैं, size of N plus one upon four, ठीक है जी, वो वाला तो एज इट इज़ ही उठा लेना आप। वन थर्टी सिक्स आया था, यानी कि one thirty six into three, हाँ बिल्कुल ठीक है। वन थर्टी सिक्स इसको एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं होती क्योंकि हम ऑलरेडी यहाँ पर सारा डिस्कस कर चुके हैं, ये वाला कर, कर दिया इसको जरूर यहाँ पर no necessity to calculate again and again. One thirty six उठाया फिर से, इसको बच्चे क्या करना है one thirty six into three से बस, यानी कि हमारे पास अब क्या आ रहा है, size of four zero eighth item, size of one zero eighth item. अभी फिर से हम अपने वापस टेबल पर चलते हैं, यहाँ पर बच्चे फिर से देखिए वन कितना आया था, फाइव नहीं सॉरी एक फिर से देख लो एक मिनट, हाँ जी four zero eighth item, four zero eighth C F, ठीक है, वो कह रहा है कि four zero eighth C F ढूंढिए, वहाँ एग्जिस्ट कर, एग्जिस्ट कर रहा है मेरा क्यू थ्री उस एज ग्रुप में फोर जीरो एट। बच्चे देखिए थ्री फोर नाइन है, यहाँ तो फोर जीरो एग्जिस्ट नहीं कर सकता, यहाँ तो कितने, कितने नंबर पॉइंट तक मेरा डाटा एग्जिस्ट करता है three forty nine, four zero eight यहीं पर एग्जिस्ट करेगा ना फोर एट नाइन में, इसके करस्पॉन्डिंग एज उठा लीजिए सिक्सटी, यानी कि क्यू थ्री क्या आया हमारे पास सिक्सटी, ठीक है जी, क्यू वन भी आ गया, क्यू थ्री भी आ गया, और आप, आपने उसको पेन के साथ कभी मत इसको राउंड करना, क्योंकि मे भी थोड़ा सा अगर गलत हो जाता है तो कम से कम आप इरेज करके दोबारा से इसको सेट कर दोगे, क्योंकि थोड़े से चांसेस होते हैं सी एफ ओ जब कैलकुलेट करते हैं उसमें मिस्टेक होने के। तो आप क्या करना, पेंसिल के साथ इसका रेक्टेंगुलर बॉक्स बनाना, पेन के साथ मत बनाना, ठीक है, जस्ट फटाफट से पेंसिल के साथ बॉक्स बना के क्यू थ्री क्यू वन लिख देना, ये हमारे पास डाटा अवेलेबल हो गया। बस अगर क्यू वन क्यू थ्री आ गया फिर तो अब क्यू डी निकालिए, कोफिशिएंट कुछ भी आपके लिए सब पॉसिबल ही पॉसिबल है, ठीक है, अब तो कोई प्रॉब्लम आने नहीं वाली क्योंकि हमने ऑलरेडी ये सब कुछ कर चुके हैं। चलिए अब क्यू थ्री, ठीक है, चालीस और सिक्सटी, ठीक है जी बच्चे, ये कैसे लिखेंगे, four zero eighth item lies in the four eighty ninth C F of the series, ठीक है, item lies on the four eighty ninth C F of the series, age corresponding to four eighty ninth C F is sixty, यानी कि एज वाला वेरिएबल क्या एज आई है अब सिक्सटी। लास्ट क्वेश्चन में एज क्या दिखा रहा था बच्चे, क्योंकि वेरिएबल्स है, वेरिएबल्स में तो अलग अलग डाटा स्टोर होता रहता है, एज फोर्टी, यानी कि हमारा अब ये क्या आ गया जी क्यू थ्री सिक्सटी। अब नेक्स्ट दिखाते हैं, अब नेक्स्ट हम क्यू डी कैसे फाइंड आउट करेंगे। स्टूडेंट्स अब तो वेरी इजी हो गया क्योंकि आप ऑलरेडी कर चुके हैं, क्यू थ्री क्यू वन था, ठीक है। अब कैलकुलेटिंग Quartile Deviation, इसका पार्ट नंबर थ्री बना देना आपने भी, Q D is equal to Q three minus Q one upon two. याद रखना कई बार स्टूडेंट्स क्या करते हैं अपॉन में टू लिखना भूल जाते हैं, ठीक है, वो रेंज जैसा ही मान के चल पड़ते हैं, पर रेंज और इसमें सिर्फ टू का डिफरेंस है। और इसको इंटर क्वार्टाइल रेंज भी, इंटर क्वार्टाइल रेंज भी बोला जाता है, average of inter quartile range, क्योंकि इंटर क्वार्टाइल रेंज का क्या फॉर्मूला होता है Q three minus Q one. Average क्या करेंगे, यानी कि अपॉन में टू लगा दिया। देखिए जी sixty minus forty upon two, यानी कि हमारा क्यू डी क्या आ गया जी टेन। चलिए लास्ट स्टेप, यानी कि अब एक आंसर तो हमने टेन फाइंड आउट करना था, क्यू डी ये हो गया। फोर्थ वाला जो लास्ट स्टेप है, यानी कि coefficient of Q D find out करना, कोफिशिएंट ऑफ क्यू डी क्या आ गया जी Q three minus Q one upon formula बच्चे जरूर लगाना है, ये बात याद रखना, ये मत सोचना लै कि भाई सभी को पता फॉर्मूला नहीं, जितने बारी क्वेश्चन करोगे आप फॉर्मूला हमेशा साथ लगाकर ही नेक्स्ट स्टेप चलोगे बच्चे।
Q three minus Q one upon में Q three plus Q one, sixty minus forty upon में सिक्सटी प्लस फोर्टी, यानी कि twenty upon twenty upon one hundred. Coefficient of Q D क्या है जी हमारे पास? ज़ीरो पॉइंट टू, क्योंकि देखिए बिल्कुल कंप्लीटली कट गया वो ज़ीरो पॉइंट टू हमारा कोफिशिएंट ऑफ क्यू डी आ चुका है। और जी बस इसी के साथ, अच्छा चलो लास्ट लिखना है लिख सकते हो, अच्छा इंप्रेशन पड़ता है कि चलो एंडिंग अच्छी करिए। Hence Q D of the series is ten and coefficient of Q D is zero point two. ठीक है बच्चे, और इसी के साथ ही आपका ये भी फिर से एक बारी देख लीजिए, अगर आपने इसकी शॉर्ट स्क्रीन की क्लिक लेनी है वो खींच सकते हो, ये पूरा ये हो गया। ठीक है बच्चे, इसी के साथ ही हमारा क्वेश्चन कंप्लीट होता है Discrete Series का। बस एक बच्चे क्वेश्चन हो रहा है, जल्दी से वो भी लेकर आते हैं आपके लिए, तब तक आप अपने कॉपी पे सॉर्ट आउट सॉल्व करके रखिए। और बच्चे थैंक्स फॉर सब्सक्राइब मी, बहुत सारे स्टूडेंट्स ने सब्सक्राइब किया, थैंक यू बच्चे। और भी सभी के साथ ये वीडियोस हमारी शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। मेरी बच्चे ट्राई रहेगी जितनी मैक्सिमम टू मैक्सिमम मैं वीडियोस अपलोड कर सकूँ Statistics की या अकाउंट्स की वीडियोस, ओनली वीडियो सॉल्यूशंस, और एमसीक्यूज़ की क्वेश्चंस की सीरीज़ भी हम कोशिश करेंगे नेक्स्ट लेकर आए आपके लिए बिजनेस स्टडीज़ की या फिर अकाउंट्स की प्लस टू क्लास की। ठीक है बच्चे, प्लस टू क्लास की, प्लस वन की भी कोशिश करेंगे, फिलहाल अभी प्लस टू का सोचा हुआ है, उसके बाद जैसी किसी स्टूडेंट्स की रिक्वायरमेंट आती है उसके अकॉर्डिंग फिर हम फर्दर स्टेप लेंगे। Thank you students.